फ्राइडे हो ड्राई डे हो मला दारू पाहिजे। वो मैंने बोला भाई अब ये पिक्चर ये मेरे लिए मेक और ब्रेक पिक्चर है। दिग्विजय जी मेरी उम्र हो रही है, अब मैं 55 बरस का हो गया हूँ, कितने दिन और चलूँगा मैं? अगर मैं अपने आप में भरोसा ना करूँ और अपनी कैपेबिलिटीज़ पे मैं भरोसा ना करूँ तो दुनिया वाली इंडस्ट्री क्या करेगी? एक अकेला आदमी पिक्चर नहीं बना सकता, पूरी टीम की एफर्ट होती है। जैसे बोलते हैं ना, दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, पिक्चर पिक्चर पे लिखा है एक्टिंग करने वाले का नाम।
Hello one, my name is Digvijay, welcome to Bollywood Premi. दोस्तों, आज हमारे साथ में है the super energetic, the super handsome actor of Bollywood, जो कि अभी सिर्फ एक्टर ही नहीं है, एक डायरेक्टर और सिंगर भी बन चुके हैं, the Faisal Khan. मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं सर आपका to Bollywood Premi and thank you so much for giving us time. Factory, आज हम बात करने आए फैक्ट्री के बारे में।
जी
आपकी फिल्म आ रही है ऑन 3 September.
जी Ji
Congratulations, आप कम बैक कर रहे हो बॉलीवुड में वापस After आपकी लास्ट फिल्म आई थी दास्तां-ए चिनार।
जी, thank you thank you. दास्तां इश्क आई थी दिग्विजय जी, लेकिन वो रिलीज़ ठीक से हुई नहीं। तो मतलब ऐसी रिलीज़ हुई, कब आई कब गई तो समझ में ही नहीं आया। तो एक्चुअली और फिर उससे पहले भी जो चांद बुझ गया पिक्चर आई थी 2005 में, वो भी सही तरीके से रिलीज़ नहीं हुई। तो इसलिए एक्चुअली मेरा कमबैक जो है वो तो 2003 में मेरी एक लास्ट रिलीज़ हुई थी काबू या ऐसे, इतने सालों के बाद एक्चुअली एक सही रिलीज़ कर पा रहा हूँ मैं फिल्म मेरी फैक्ट्री। तो उसको लेके काफ़ी एक्साइटेड हूँ, पूरी मेहनत की है, दिल से मेहनत की है। अभी देखें
सर, सबसे पहला सवाल ये पूछूंगा कि फैक्ट्री के बारे में कुछ बताइए, the title, the cast और कहानी।
जी, देखिए फैक्ट्री का टाइटल जो है वो हमने लोकेशन के ऊपर रखा है। मतलब 75% पिक्चर फैक्ट्री के अंदर शूट की गई है। उसके अंदर ही, फैक्ट्री के अंदर ही बहुत ही धमाल होता है, गाने भी गाए जा रहे हैं, चाकू भी मारा जा रहा है, रोया भी जा रहा है, हंसा भी जा रहा है, मायूस भी हुआ जा रहा है, सब टेंशन फैक्ट्री में है। कहानी मेजरली फैक्ट्री में शूट की गई है। इसलिए जब अच्छा ये फैक्ट्री रोमांटिक थ्रिलर है पिक्चर, तो यार रोमांस भी भरपूर है, एक्शन और थ्रिल्स भी भरपूर है। तो टाइटल सोचने में काफ़ी मुश्किल हो रही थी कि रोमांटिक टाइटल रखें तो थ्रिलर और एक्शन का जो वो पार्ट है वो मारा जाए, अब एक्शन टाइटल रख दें तो रोमांस का क्या होगा। तो बहुत बहुत सोचा गया, ये टाइटल वो टाइटल, एक दो रजिस्टर भी किए गए अलग अलग टाइटल। लेकिन बाद में हमारी जो क्रिएटिव डायरेक्टर हैं मरियम, और वो प्रोड्यूसर भी हैं, उन्होंने बोला फैक्ट्री। हम लोग कहीं गाड़ी में जा रहे थे, उन्होंने बोला फैक्ट्री रखते, तो मैं एक्साइटेड हो गया, बोला हाँ यार फैक्ट्री में पूरा खेल है, पूरा जो फैक्ट्री जान है पिक्चर की। और फैक्ट्री वालों ने इतनी हेल्प की दिग्विजय जी, मज़ा आ गया यार, ऊपर वाले की कृपा रही, भगवान की कृपा रही।
पूरा फैक्ट्री वाले उन लोगों ने हम लोग को जैसे हमारा मतलब जैसे ऐसा लगा कि मैं ही वो फैक्ट्री का मालिक हूँ, इतना मुझे हेल्प किया। मैं thank करता हूँ उनको यार, ये इतना अच्छा उन्होंने मुझे मदद।
ये कहाँ की फैक्ट्री थी?
ये वापी में फैक्ट्री है, हाँ, तो उन्होंने बहुत हेल्प किया और पूरा मुझे सपोर्ट किया।
ओके।
मनीष भाई, पवन भाई जो फैक्ट्री के पवन भाई जो ओनर हैं और मनीष भाई उनके बेटे हैं, बहुत मज़ा आया। I thank them कि मतलब उनकी वजह से मेरी पिक्चर बन पाई।
आपके साथ में एक नई कास्ट दिख रही है जो हीरोइन है फिल्म की, Roaleey ryan.
जी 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 जी।
आपने उसको कहाँ से ढूंढा सर? न्यू कमर है
<laughs>
और आपने मौका दिया है।
हम लोग काफ़ी स्क्रीन टेस्ट ले रहे थे लड़कियों का, तो एक लड़की चुन ली गई। अब ये नसीब की बात होती है कि हाँ, पिक्चर किसको मिलने वाली है, किसका, जैसे बोलते हैं ना दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, पिक्चर पिक्चर पे लिखा है एक्टिंग करने वाले का नाम।
ओके।
ये बात है, क्योंकि कोई और दूसरी लड़की तो चूज़ हो गई थी, इसके लिए सेलेक्ट हो गई, हमने मुहूर्त भी कर दी उसके साथ। अब वो लड़की, अब कहानी ऐसी है कि यार ये जो कैरेक्टर है ये लड़की के पीछे पागल है, ऑब्सेसिव लवर है, और वो जो लड़की थी वो अपना लुक्स ही लूज़ करते जा रही है। अब वो पता नहीं या तो वो लेट नाइट पार्टी करती होगी या क्या करती होगी। उसको हम लोग बोल रहे हैं, हमारी टीम बोल रही है कि तुम्हारा चाम निकलते जा रहा है, तो प्लीज़ आप अपना, एक स्टोरी है कि ये लड़का लड़की के पीछे दीवाना है, तो लड़की अगर फ्रेश नहीं दिखेगी, उसमें कुछ बात नहीं होगी, तो फिर कैसे मज़ा आएगा, स्टोरी जस्टिफाई कैसे होगी। तो वो लड़की को काफ़ी हद तक समझाया गया, लेकिन नहीं बन पाई बात, तो उसको फिर हटाना पड़ा मुहूर्त के बाद।
ओहो,
और फिर हमने फिर से स्क्रीन टेस्ट शुरू किए, और फिर हमको स्क्रीन टेस्ट में रोली मिली। She was the second last girl I remember, जिसको हमने टेस्ट किया। उसका भी हमने उसको टेस्ट तो ले लिया, फिर काफ़ी सोचा हमारी टीम ने कि लें नहीं लें, मेहनत करेगी नहीं करेगी, क्योंकि बहुत मेहनत की है रोली ने। और as a director I am very satisfied with her performance, उसने बहुत अच्छा काम किया है। For a debut it's very good. And अगर रोली और मेरे सब एक्टर्स ने अच्छा काम किया है, चाहे वो रिबू मेरा हो, चाहे वो शरद सिंह हो, चाहे वो राजकुमार कनौजिया हो जो थोड़ा कॉमेडी करते हैं, तो उनको भी मैंने अलग अलग फ्लेवर में यूज़ किया है, सिर्फ कॉमेडी के लिए यूज़ नहीं किया है।
हाँ,
एक्टर्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया फिल्म में, I am very satisfied with all the performances. और दूसरी बात है कि टेक्नीशियंस ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, चाहे वो सुनील यादव हों एडिटिंग में, चाहे वो मिक्सिंग के लिए जयंत हल्दर हों, चाहे लॉलीपॉप जी ने जो फ्राइडे हो ड्राई डे हो मला दारू पाई जे वो गाना किया है, तो अच्छा वो गाना भी दोबारा शूट किया हमने, क्योंकि पहली बार वो गाना सही मतलब मज़ा नहीं आया, गाना तो सेम था लेकिन।
सुपर हिट हो गया है गाना। ओके। हाँ,
तो फिर मैंने लॉली जी को रिक्वेस्ट किया, लॉली जी मैं जानता था काफ़ी, उनके साथ एक दो शो भी कर चुका था, तो मैंने बोला ये गाना करेगा तो लॉली कर सकता है यार। तो लॉली को बुला के नरेशन दिया और उसको थोड़ा पिक्चर के ये भी रशेस दिखाए थोड़े। तो लॉली ने बोला, फिर लॉली को मैंने बोला लॉली यार पैसा नहीं है, पैसा कम मिलेगा, बजट छोटी है हमारी पिक्चर का बजट छोटा है। तो लॉली जी ऐसे भी लोग हैं इंडस्ट्री में जैसे लॉलीपॉप, उन्होंने मुझे बोला फैसल मैं ये पिक्चर पैसे के लिए नहीं कर रहा हूँ, ये तुम्हारे लिए कर रहा हूँ मैं, पूरा मतलब जान है, एक सेलिंग पॉइंट है, फ्राइडे हो ड्राइडे हो मला दारू पाहिजे। तो गाने भी, तो टेक्नीशियन जैसे हेल्प कर रहे थे मुझे पिक्चर में। फिर बैकग्राउंड म्यूज़िक शेखर सिंह, क्या कमाल का दिया है, और पूरी मेहनत की है दिल से, हमारी पूरी टीम ने मेहनत की है, सिर्फ मैंने नहीं, क्योंकि एक अकेला आदमी पिक्चर नहीं बना सकता, पूरी टीम की एफर्ट होती है दिल से। सो अच्छे ऊपर वाले की कृपा है कि टीम भी अच्छी मिली, तो वो एक पूरा बन के बहुत मज़ा भी आया काम करके। अब अंजाम जो भी हो, मज़ा बहुत आया <laughs> पिक्चर में बनाते वक्त।
कास्टिंग का एक और सवाल करूंगा, जब आप एक वेल नोन फेस हो बॉलीवुड के, लेकिन क्या जब फीमेल कास्ट हो रही थी तब आपने सोचा नहीं कि कोई तो और न्यू कमर से अच्छा मैं किसी नोन फेस को लूँ?
जी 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 जी। देखिए, 2-3 चीज़ थी। एक तो हमारा बजट भी था, तो हम किसी नॉन एक्टर्स को लेते हैं तो वो तो कितना लेगी क्या मालूम।
ओके।
दूसरी बात है कि एक फ्रेश फेस की अलग ही बात होती है, जो फ्रेश फेस परफॉर्म करता है और वो अगर आपके तो एक अलग ही नशा होता है, क्योंकि दूसरे लोग टाइपकास्ट हो चुके होते हैं, जो भी काम करते आ रहे हैं सालों से, उनका एक रोल होता है ऐसे, तो ऑडियंस भी देख चुकी है काफ़ी, तो एक सरप्राइज एलिमेंट नहीं होता। तो सरप्राइज एलिमेंट देने के तो ये भी एक वजह थी। और फिर डेट्स, हम जब शूटिंग स्टार्ट करना चाहते थे, हम 1.5 महीने में शूटिंग स्टार्ट करना चाहते थे, क्योंकि हमारी बाकी की पूरी तैयारी हो चुकी थी, वो लड़की ने गड़बड़ कर दिया था एंड में, तो आपको बताया मैंने, उसको हटाना पड़ा। तो हमारी शूटिंग, हम अभी डेट्स भी चाहते थे कि अभी हमको अभी डेट्स दो। वो फिर रोली आई, बहुत खुश हो गई वो, फिर आई रोली, तो एक हाथ से ऐसा चेक और दूसरे हाथ से स्क्रिप्ट, ये चेक और ये पूरी अभी याद करके आओ। तो रोली शॉक हो गई कि ये क्या यार, ये पूरी स्क्रिप्ट याद करना पड़ेगी।
ओके। <laughs>
मैंने बोला देखो क्या है, इसमें 2 कैरेक्टर मेन है रोली, एक तुम्हारा और एक मेरा। हम लोग के बीच अगर हम लोग अच्छे नहीं रही तो पिक्चर श्योर फ्लॉप हो जाएगी, या हम में से एक भी कमज़ोर रहा तो भी पिक्चर पकड़ नहीं पाएगी। तो मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। उसको मैंने पूरा अलर्ट कर दिया। तो मैं बोला ये तुम, और तुम वो बोल दिया ये कैसे याद होगी, तो मैं बोला नहीं याद होगी, मैं थिएटर कर चुका हूँ तो उसका भी प्रोसेस मुझे मालूम है। मैंने बोला तुम कल से आओ रोज़ यहाँ, हम लोग खाली स्क्रिप्ट पढ़ेंगे, ऐसे पढ़ पढ़ के पूरी स्क्रिप्ट पढ़ेंगे, पढ़ते रहो, पहले पढ़ते रहो। काफ़ी 4-5 दिन तो हम लोग देख देख के पढ़ते रहे। फिर मैंने बोला अब ये हो गया, अब थिएटर का टेक्निक है ब्लॉकिंग। तो मैं टेरेस पे गया, मैंने वहाँ मेरे आर्ट डायरेक्टर को बुलाया और कैमरामैन को बुलाया, और आर्ट डायरेक्टर से मैंने पूरा उसका यहाँ टेबल है, जहाँ किचन है, जहाँ उसको मूवमेंट्स करना है, प्रॉपर्टीज़ भी थोड़ी इकट्ठा की, वो सब मैं लेके गया टेरेस पे। रोज़ हम लोग फिर टेरेस पे जाते थे, एक बार स्क्रिप्ट, तो मूवमेंट्स के साथ पूरा हम लोग ने उसको एक्चुअल जैसे शूट हो रहा है वैसे ही शूट किया पूरा, मतलब जैसे वैसे करना किया, ब्लॉकिंग बोलते हैं उसको।
डायरेक्टर पहले और थे और फिर आपने वापस लिया डायरेक्शन।
हाँ, अब वही जिसके नसीब में वही होती है।
हाँ,
अब शायद ये पिक्चर मेरे ही नसीब में थी डायरेक्ट करना।
समझे?
पिक्चर पिक्चर पे लिखा है डायरेक्ट करने वाले का नाम।
आपने डेब्यू डायरेक्शन किया।
हाँ, डेब्यू डायरेक्शन तो मैंने सीखा था 30 साल पहले, जब मैं फिल्म लाइन में कदम रखा मैंने, तो मैं डायरेक्टर के असिस्टेंट के तौर पे मैंने कदम रखा था।
यस।
अब फिर एक्टिंग की चलते रही, ये पिक्चर वो पिक्चर, थोड़ी पिक्चरें की, अब जो भी हो रहा है अंजाम, कभी कभी प्रोड्यूसर लोग नए हैं वो सही तरीके से बना नहीं पा रहे हैं, कभी कभी स्क्रिप्ट जो भी चेंजेस हो रहे हैं। तो फिर जब ये पिक्चर भी ऐसा मैंने देखा कि शारिक भाई टाइम नहीं दे पा रहे, मैं बोला अरे यार ये तो गड़बड़ हो गई, एक और पिक्चर अभी वैसे ही गई भैंस पानी में। मैं बोला अरे बाप रे ये क्या हो रहा है यार। तो मैंने प्रोड्यूसर से और शारिक भाई से बात किया, मैंने बोला भाई अगर तुम टाइम नहीं दे पाओगे तो फिर नाइंसाफ़ी हो जाएगी इस सब्जेक्ट के साथ। और दूसरी बात दिग्विजय जी, मेरी उम्र हो रही है, अब मैं 55 बरस का हो गया हूँ, कितने दिन और चलूँगा मैं। तो मैंने सब बहुत सीरियसली इसको पूरा नाप तोल के मैंने बोला भाई अब ये पिक्चर ये मेरे लिए मेक और ब्रेक पिक्चर है एक तरीके से, क्योंकि तो इसलिए मैंने हर चीज़ पूरी जान लगा दी। और मैंने बोला ये पिक्चर अब मुझे डायरेक्ट करने दीजिए शारिक भाई। तो शारिक भाई भी बहुत मान गए, बोला नहीं नहीं सही बात है, मैं टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, आप ही इसको करिए, आप अच्छी तरह कर पाएंगे। अच्छा फिर कोई दूसरा डायरेक्टर अगर आता तो वो स्क्रिप्ट चेंज करता, उसका नज़रिया कुछ और होता। डाइडे हो फ्राइडे हो गाना ये स्क्रिप्ट में शारिक भाई डालना ही नहीं चाहते थे। तो ये सब अलग अलग जो डायरेक्टर का एक जो विजन होता है वो मैं देख रहा था इस पिक्चर को कि इस पिक्चर को क्या मैं इसको कैसे उठा सकता हूँ। तो इसलिए मैंने बोला नहीं ये मुझे आप डायरेक्ट करने दीजिए शारिक भाई, इसको मैं ही अंजाम तक पहुँचाऊँगा। तो शारिक भाई भी मान गए, तो सब हो गया। तो फिर मैंने ही इसको डायरेक्ट किया और हर फैसला छोटा बड़ा सब मैंने ही लिया। फिर गाने का जब बात आई तो गाने में ये बात है कि मैं देख रहा हूँ अलग अलग एक्टर गा रहे हैं फिल्मों में, ठीक है कर लेते हैं कुछ। मैंने भी कोशिश की, मैंने बोली जब मेरी पहली पिक्चर जब फ्लॉप हुई मधुश, तो मैंने बोला यार मुझे पूरा अभी तैयारी करनी पड़ेगी एक्टिंग में। तो मैं अपना आवाज़ से थोड़ा कॉन्शियस था और सोच रहा था कि मेरी आवाज़ खुली नहीं, तो मैंने सिंगिंग क्लासेस लिए, क्लासिकल सिंगिंग 3 साल के लिए।
हाँ,
तो उसका एक्सपीरियंस, और फिर मैंने सोचा कि देखो मैं सिंगर तो हूँ नहीं, लेकिन मैं फील दे सकता हूँ एज एन एक्टर। तो मैंने गाने में पूरी फील भर दी और जितना मैं सीखा था पुराना, तो मैंने बोला यार जब ये सब एक्टर्स गाते हैं जो सीखे भी नहीं होते हैं, मैं तो थोड़ा ट्रेनिंग लेके आया हूँ। तो इसलिए मैंने वहाँ भी हिम्मत मैंने की चलो वहाँ भी हिम्मत कर दो, सब गुण दिखा दो जितने भी भरा हुआ है। अभी टाइम अप हो रहा है मेरा। आजकल तो यंग यंग एक्टर देखिए, आज भी बेचारा वो शुक्ला बेचारा वो भी गुजर गया, अब मेरा भी टाइम कभी आ जाए क्या मालूम यार, <laughs> सच में यार।
यस। नहीं नहीं, तो सुपर फिट हो।
<laughs> नहीं नहीं यार, वो तो सब लिखा हुआ है, वो तो जाना ही है सबको एक दिन। तो खैर ये सब है। तो मैंने चलो अभी सब दिखा दो यार। और दूसरी बात क्या है दिग्विजय जी के अगर मैं अपने आप में भरोसा ना करूं और अपनी कैपेबिलिटीज़ पे मैं भरोसा ना करूं तो दुनिया वाली इंडस्ट्री क्या करेगी।
तो मैं तो करूं अपने, तो मैं तो दिखाऊं, मैं तो पहल करूं कि मैं क्या क्या कर सकता हूं, चलो देखो भाई ये अब आओ देखो आप लोग। तो इस सोच से, ये सब सोच से मैंने करके पूरा अपना मेहनत, पूरी कोशिश कर दी फैक्ट्री में।
फैक्ट्री ये सोसाइटी को क्या मैसेज देगी?
फैक्ट्री जी, फैक्ट्री में मैसेज एक है कि जैसी करनी वैसी भरनी, बुरा करोगे तो बुरा ही होगा। ये एक ब्रॉड मैसेज है, क्योंकि मेरी स्टाइल है कमर्शियल, मेरे डैडी की, मेरे, और मैं विजय आनंद को बहुत लाइक करता हूँ एज ए डायरेक्टर, तो कमर्शियल फिल्म्स बनाता हूँ मैं। गाने भी हैं, कुछ कह भी रहे हैं मैसेज, लेकिन उसको वाइड रेंज ऑफ ऑडियंस देखे तो मज़ा आए ना, वरना सबक दो ही लोग ने देखा, रियलिस्टिक पिक्चर बना दिया। मैं रियलिस्टिक में बिलीव नहीं, अब फिलहाल तो मेरा स्टाइल रियलिस्टिक नहीं है, मैं कमर्शियल वे में पिक्चर बना।
फिल्म होनी चाहिए तो मासेस के लिए होनी चाहिए वैसा।
मासेज के लिए भी होनी चाहिए और एक आपने सबक कह भी दिया वो भी होना चाहिए। इंजॉय तो करें ना, वो फिल्म का दौरान जो जर्नी है वो एंजॉय तो करें लोग। खाली सबक सिखाने थोड़ी हम लोग ये थोड़ी है यार, कोई मतलब टीचर तो नहीं है या कोई प्रिंसिपल नहीं है कि ऐसे ही उठो बैठो खड़े हो गए लकड़ी लेके। थोड़ा एंजॉय भी करो ना यार लाइफ।
तो फिल्म है 1 hour 37 minutes की, 135 की छोटी फिल्म बनाई है, इंटरवल रहेगा?
हाँ ऐसा 135 137, हाँ इंटरवल है ना, सुसु ब्रेक है ना, सुसु करने जाओ, चाय वाय पियो, ज़रा समोसे खाओ।
ओके <laughs> ओके, क्योंकि इतनी कम टाइम की, मतलब 1 hour 37 minutes की फिल्में कम बनती है, आपने इतने कम टाइम में क्या क्या दिखाया।
हाँ कम नहीं, मैंने सोचा नहीं, अब दिखाया है वो तो आप देखिएगा, कल पिक्चर रिलीज़ हो रही है, आप भी जाके देखिए, तो वो आप खुद ही देखेंगे कि हर चीज़ दिखाई है, लेकिन क्रिस्प रखा है, ऑडियंस को बोर भी नहीं करना चाहता।
जरूर।
ये मेरी कोशिश रही है। अब ऑडियंस जब देखेगी तो
फैक्ट्री कमबैक फिल्म है, क्रिटिक्स पे क्या कहना चाहोगे, बॉलीवुड क्रिटिक्स पे?
जी। बॉलीवुड क्रिटिक्स तो <laughs> देखिए मैं किसी को कुछ कहना नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि वो मुझे कहे, वो पिक्चर का रिएक्शन, और जो भी अगर उनको अच्छी नहीं लगी तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि फिर मैं स्टडी कर पाऊँगा कि मैंने क्या गलत किया या क्या अच्छा नहीं किया, तो एक सीख भी मिलती है ना कोई, और कोई अच्छा बोलेगा तो खुशी होगी और ये कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि नहीं हमने सही पिक्चर बनाई है और आगे भी जो हम बनाने वाले हैं वही लाइन पे है, कमर्शियल पे, तो एक कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि नहीं हम सही राह पे हैं, चलो और भी अच्छी और भी मेहनत करो। तो दोनों तरफ से मैं रेडी हूँ, अगर नहीं अच्छी लगे तो भी रेडी हूँ, और अच्छी लगे तो खुशी होगी और कॉन्फिडेंस बढ़, नहीं अच्छी लगे तो सीखने मिलेगा कि अच्छा क्या करेक्ट करना है, आगे कैसे काम करना है। तो I am open for both, जो जिसको जो पसंद आए वो welcome,
Open for the criticism.
open for the criticism and for the appreciation. नसीब डबल ए इसलिए है कि ये न्यूमरोलॉजी की वजह से,
Double A क्यों दिया?
मैंने बोला यार ये भी ट्राई कर लो। मतलब अगर एक नाम का एक वाइब्रेशन अच्छा पैदा होता है, क्योंकि वो हर अल्फ़ाबेट की एक वैल्यू है जो न्यूमरोलॉजी में मानते हैं। तो मैंने बोला चलो एक उसका एक अच्छा वाइब्रेशन अगर बैठता है तो वो भी क्यों ना कर लें, अगर ये भी हेल्प करता है तो क्यों ना कर लें। Why to leave any stone unturned. अगर एक डबल ए डालने से लोगों को एक सही पॉजिटिव फील मिलती है या वो तो क्यों ना कर लें, उसमें क्या फ़र्क है। शायद 2 हफ्ता ज़्यादा चल जाए पिक्चर <laughs> एक एक के साथ। <laughs>
3 सितंबर को फिल्म रिलीज हो रही है फैक्ट्री। जाइए देखिए अपने सिनेमा घरों में, अपने नज़दीकी सिनेमा घरों में, और हमें बताइए आपके कमेंट्स के थ्रू कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। हम आपके कमेंट्स के थ्रू faisal khan सर के पास में ज़रूर भेजेंगे। सारे आपके जो रिव्यूज़ आते हैं हम ज़रूर आपके तक पहुंचाएंगे सर।
ज़रूर ज़रूर, मुझे बेहतर, बिल्कुल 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 दोनों को मैं एक्सेप्ट करूँगा और पूरी कोशिश करूँगा कि बेहतर से बेहतर एंटरटेनिंग फिल्म बनाऊँ आगे।
तारीफ़ें भी पहुंचाएंगे, क्रिटिसिज्म भी पहुंचाएंगे, जैसे आपने कहा।
ये मेरा एक रहेगा जद्दोजहद
और हम भी प्रे करते हैं कि हाउस फुल हो,
इंशाअल्लाह। देखिए अब वो तो ऊपर वाले के हाथ में है और पब्लिक के हाथ में है। अब वो तो जितना हमने हमको और हमारी टीम मेहनत कर सकते थे हमने कर दिया, अब बाकी तो पब्लिक ही बताएगी
और उम्मीद है कि सारे लोग फ्राइडे हो ड्राई डे हो रिवाइंड पे सुनते रहे।
इंशाअल्लाह।
<laughs>
<laughs> मज़ा आएगा।